शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले चीसोली के शियो मंदीर परिसर में कोलार नदी में मशली पकड़ने गए यूवक की नदी में बहजान से मौत हो गई है बल्के अनलोग सुरक्षित बचाए गए है मनीश हुई के खापर खेडा निवासी और रितिक दुपारी खापर खेडा निवासी है यह सबी मशली पकड़ने के लिए गए थे इन में से चार लोग नदी किनारे एक जगए खड़े थे वही जीतेंडर के साथ एक दोस्त मशली पकड़ने के लिए जाल पैक ने लगा इसी दोरान अचानक नदी के पानी की गती और तेज हो गई और जितिंद्र को पानी का तेज प्रभा अपने साथ बहा ले गया आकाश इरपाची को तेर ना नहीं आता था इसलिए उसने जितिंद्र का हाथ पकड़कर बचाने का परयास किया लेकिन पानी के बहाव में जीतंडर बह गया जैसे तैसे आकाश ने अपनी जान बचाई जिसके बाद सभी ने खापर खेड़ा पुलीस को घटना की जान कारी दी तुरंथ ही पुलीस घटना स्कल पर पहुची खापर खेड़ा थाने के पुलीस निरिक्षक चंदरकान काले पुलीस उपर निरिक्षक भावराओ निमगडे के मारगे दर्शन में टीम जीतंडर की तलाश में जूट गई है दूर दूर तक तलाश करने के बावजूद भी जीतंडर का कही भी पता नहीं चल पाया जिसके बावज पुलीस ने सावनेर के रेस्क्यू टीम के लिए तैसलदार को फोन किया और पटवारी मोहितकर को भी जानकारी दी इस समन में ठानेदार चंदरकान काले ने बताया कि खापर खेड़ा पुलीस गोता खवर रेस्क्यू टीम द्वारा शोत कारे जारी है